एक अकेला dipendra singh airee क्या कर सकता है टीम के लिए? एक अकेले dipendra singh airee क्या मैचेस जितवा सकते हैं आपको? क्या एक अकेले dipendra singh airee जो है वो मतलब इतने टफ सिचुएशन में आपको अकेले मैचेस जितवा सकते हैं? चलो मैं एक टाइम के लिए मान भी लेता हूं कि dipendra singh airee जो है आज का मैच जितवा देता है nepal को, लेकिन बाकी बाकी खिलाड़ी क्या करने गए थे भाई, मुझे समझ नहीं आ रहा। और सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं तो देखो आज मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा उठ रहा है क्योंकि nepal क्रिकेट टीम जीती हुई मैच हारी है, जीती हुई मैच हारी है। 206 रन का टारगेट कोई बड़ा टारगेट नहीं था, लेकिन nepal के प्लेयर ने भाई टॉप ऑर्डर ने तो किसी ने मतलब क्या कहूं यार, किसी ने तो ट्राई हार्ड ही नहीं किया। और समझ नहीं आता कि भाई आप लोग खेलने जाते हो या विकेट देने जाते हो। मतलब ये नमीबिया वाले तो ये सोच रहे होंगे ना कि nepal के जितने खिलाड़ी वो आते हैं विकेट देते हैं और चले जाते हैं, मतलब कोई तो थोड़ा देर टिक के खेल लो मेरे भाई। और देखो बहुत ज्यादा बुरा लगता है क्योंकि टीम मैनेजमेंट जिस तरीके की टीम जैसे चूज करके भेजती है ना, मुझे ना बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि भाई इतना सफल क्यों करना भाई टीम में, आप किसी एक खिलाड़ी को एक पोजीशन पे क्यों नहीं खेलवा सकते हो। और रोहित पौडेल को देखो मैं कहना चाहूंगा कि भाई ठीक है, आपकी जो चीजें हैं वो काम करी थी पास्ट में, आपने सफल करवा के जो है बहुत सारी जो अचीवमेंट है ली है, लेकिन हर टाइम हर चीजें काम नहीं करती, हर टीम के अगेंस्ट हर चीजें काम नहीं करती। तो आपके जो प्लेयर जिस पोजीशन पे परफॉर्म करना जानते हैं उसे पहले परफॉर्म कराओ। और सबसे पहले मैं अगर बड़ी बात कहूँ ना तो यहाँ पे पहले एक बॉलर लेके आओ आप लोग। आपके nepal क्रिकेट टीम में कोई भी मेन बॉलर है ही नहीं, सोमपाल कामी को हटा दो तो उसके बाद सब यहाँ पे ऑलराउंडर भरे पड़े हैं, सब के सब ऑलराउंडर भरे पड़े हैं, किसी से रन नहीं बन रहा, कोई यहाँ पे अच्छे से रन नहीं बना रहा, ठीक है। ऑलराउंडर का भी एक काम होता है कि चलो यार रन बनाते थोड़े बहुत, कोई भी रन नहीं बना रहा है। और टॉप ऑर्डर की तो बात ही छोड़ दो, इतना टोटल टॉप ऑर्डर हो गया है, समझ नहीं आ रहा भाई। kushalbhurtel, Asif Sheikh, Rohit Paudel, Kushal Malla को क्या हो गया समझ नहीं आ रहा है। ये चार खिलाड़ियों को मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि हुआ क्या है। आज nepal क्रिकेट टीम के अगर टॉप ऑर्डर रन बना देते तो यहाँ पे जो बाकी जो नीचे की प्लेयर्स थे वो तो भाई अच्छे खासे रन मारते ना। kushalbhurtel पहले बॉल पे आउट, आसिफ शेख पता नहीं क्या करने जाता है बंदा, ओडीआई में टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी में ओडीआई, उसको खुद ही समझ नहीं है कि उसे करना क्या है, टीम को जितवाना है नहीं जितवाना है, क्या करना है, समझ नहीं आसिफ शेख को, ये बिल्कुल भी समझ नहीं आसिफ शेख को कि क्या करना है। आज का मैचेस जो है वो देखो ए वन एटी सिक्स रन तक nepal चली गई थी, लास्ट में dipendra singh airee, अरे सोमपाल खिलाड़ी आके मार रहे हैं भाई, सोमपाल जैसे खिलाड़ी आके मार रहे हैं, सोमपाल कामी आके जाके दो छक्का एक चौका लगा के जा रहा है भाई। आप लोग टॉप ऑर्डर क्या कर रहे हो मुझे समझ नहीं आ रहा। और यहाँ पे दाद में देना चाहूंगा आज dipendra singh airee की, क्योंकि आज dipendra singh airee जो है उन्होंने बहुत अच्छी बैटिंग की। उन्होंने बताया कि क्यों उन्हें जो nepal क्रिकेट टीम में जो खिलाड़ी हैं और जो फैंस हैं nepal के, वो उन्हें टाइगर कहते हैं, नेपाली टाइगर। यस, dipendra singh airee, कोई भी बड़ी टीम हो वो रन मारते हैं। हाँ भले ओडीआई में वो दो मैचेस में नहीं चला हो, लेकिन उसमें भी उसकी गलती नहीं थी, वो दो मैचेस में भी वो गलती से आउट हुआ था दूसरे की वजह से। आज के मैचेस में देखो उसने लास्ट तक गेम को लेके गया, बारह बॉल में चौबीस रन चाहिए थे, वहां भी मैच फिनिश हो जाता। लेकिन dipendra singh airee के ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर था ना आज, इतना ज्यादा प्रेशर था कि वो बंदा, मैं क्या कहूं, मतलब एक तरफ से विकेटें गिर, गिर रही है, दूसरी तरफ से dipendra singh airee अकेले रन मार रहे, एक तरफ से विकेटें गिर रहे, दूसरी तरफ से dipendra singh airee जो है अकेले खेल रहे हैं।
अकेला बंदा क्या कौन सा चीजें कर लेगा भाई? ये टीम गेम है, ये ग्यारह प्लेयर का टीम गेम है, आप ग्यारह के ग्यारह प्लेयर को खेलना होता है, आपको बॉलिंग अच्छी करनी पड़ती है, आपको यहाँ पे फील्डिंग अच्छी करनी पड़ती है। फील्डिंग में तो कोई इंटेंट दिख ही नहीं रहा था, ऐसा लग रहा था कि भाई प्लेयर लूज पड़े हुए हैं, किसी को मतलब ही नहीं है, बॉल जा रहा है तो जाने दो यार। मतलब ये ये इस तरह खेलोगे भाई तो मैं सच्ची कह रहा हूँ बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है मुझे कि आप लोग टी ट्वेंटी I जो, जो है 2024 का वर्ल्ड कप फिर भूल जाओ कि आप लोग जो है बड़ी बड़ी टीमों को हराओगे, इस तरह खेलोगे तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट हुई है। नमीबिया जैसी टीम आपको तीन तीन मैचेस हराई आपके घर में आके, होम में आके, आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना है। आप पहले बैटिंग करते हो तभी भी हारते हो, आज तो आपको सेकंड बैटिंग दी गई तभी भी आप हार रहे हो, आपके बॉलर को यहाँ पे धोया जा रहा है, आपकी टीम में बॉलर नहीं है, क्या करना है नहीं करना है बिल्कुल समझ नहीं है, ठीक है। अब इस पे अगर मैं कुछ ज्यादा बोलूंगा तो नेपाल क्रिकेट फैंस को बुरा लग जाएगा, इसलिए मैं नहीं बोलना चाहता, ठीक है। जो रियलिटी है मैं बता रहा हूँ कि नेपाल क्रिकेट के जो कोच है, मेंबर्स है, हेड स्टाफ है, सबको यहाँ पे जो चीजें हैं वापिस से देखनी है कि भाई क्या गलतियां हो रही है। आप लोग गलतियों को देखो, लेकिन एक खिलाड़ी जो है उसके ऊपर से बाहर हटा दो, क्योंकि हर मैचेस में जो है एक ही खिलाड़ी आपका चलता है, बाकी और कोई चलता ही नहीं है दस के दस खिलाड़ी। दोस्तों इसके बारे में आप क्या क्या सोचना है नीचे कमेंट बताओ, मैं जनरली जानना चाहूंगा आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हो।